Welcome to E Gyan. चलिए आज हम लोग सेपरेशन ऑफ कोर लॉसेस पर एक एग्जांपल सॉल्व करके देखते हैं। पहले यह देख लें कि क्वेश्चन क्या है। In a transformer the core losses is found to be 52 watt at 40 hertz and 90 watt at 60 hertz at same maximum flux density. Calculate the hysteresis and eddy current losses at 50 hertz. तो इसका मतलब क्या है कि इस ट्रांसफार्मर में कोर लॉस दिया हुआ है 52 वाट 40 हर्ट्ज पे और 90 वाट दिया है 60 हर्ट्ज पे, मतलब दो अलग-अलग फ्रीक्वेंसीज पे इनके कोर लॉसेस जो है वो दिए हुए हैं। लेकिन दोनों केसेस में ये कहा गया है कि सेम फ्लक्स डेंसिटी, इसका मतलब है कि जो फ्लक्स डेंसिटी है, मैक्सिमम फ्लक्स डेंसिटी है वो सेम है, मतलब बी एम जो है वो अपन ये मान लेते हैं कि कांस्टेंट है। और जब बी एम कांस्टेंट होता है तो हम लोग जानते हैं कि टोटल आयरन लॉस जो होता है वो K one F plus K two F square के रूप में हम लोग उसको शो कर सकते हैं, जहां पर ये पहला पार्ट जो होता है वो हिस्टेरिसिस लॉस को शो करता है और जो सेकंड पार्ट रहता है वो एडी करंट लॉस को शो करता है। पर ये क्वेश्चन सिर्फ एक ही कंडीशन में वैलिड है जब बी एम की वैल्यू कांस्टेंट हो, जैसा कि इस क्वेश्चन में दिया गया है। अब हमको कैलकुलेट करना है हिस्टेरिसिस और एडी करंट लॉसेस 50 हर्ट्ज पे, मतलब एक कोई तीसरा केस दिया हुआ है, उस केस में हमको हिस्टेरिसिस और एडी करंट लॉसेस फाइंड करना है। तो सबसे पहले अपन लोग ये देख लें कि हमारे पास जो दो अलग-अलग केसेस हैं वो क्या हैं। तो सबसे पहले केस वन मतलब कंडीशन वन वो क्या है, 40 हर्ट्ज पे 52 वाट है हमारा कोर लॉस। तो इसका मतलब है कि पी आई की वैल्यू दी हुई है 52 वाट और फ्रीक्वेंसी की वैल्यू दी है 40 हर्ट्ज। ये पहला केस दिया हुआ है। तो हम लोग ये अपने इक्वेशन नंबर वन में इसको पुट करें, put in, put in equation number one. तो ये पी आई है, पी आई की वैल्यू है 52 is equal to K one एक कांस्टेंट है, एफ की वैल्यू है 40 प्लस के टू एक दूसरा कांस्टेंट है और यहां पर एफ की वैल्यू है 40, तो ये हो जाएगा 40 का स्क्वायर। इसको थोड़ा सा अपन और अरेंज करें तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 1600 के टू प्लस ये हो जाएगा 40 K one is equal to ये हो जाएगा 52। थोड़ा सा इसको और अपन सॉल्व कर लें। 40 को यदि मैं यहां से कॉमन निकालता हूं तो ये हो जाएगा 40 K two plus K one is equal to fifty two by forty. ये इक्वेशन नंबर टू हो जाएगी। Now case one के हिसाब से अपनी एक इक्वेशन आ गई। अब अपन केस टू देखते हैं। केस टू में क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि 90 वॉट है अपना कोर लॉस, 60 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी पर है। तो अपन लोगों को पता है कि पी आई की वैल्यू है इस केस में 90 वॉट और सेकंड केस में फ्रीक्वेंसी है 60 हर्ट्ज। Put in Put in equation 1, equation 1 ये हमने लिखी हुई है, इसमें अपन पुट करते हैं पी आई की वैल्यू को 90 पुट करते हैं, 90 is equal to K one जो कांस्टेंट है, एफ की वैल्यू 60 है इस केस में, प्लस के टू एफ स्क्वायर है तो एफ की वैल्यू 60 है, ये हो जाएगा 60 स्क्वायर। इसी को थोड़ा सा अपन सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा 3600 K two plus sixty K two is equal to ninety. 60 को अपन कॉमन निकाल लेते हैं, ये 60 को, तो यहाँ क्या बचेगा सिक्सटी के टू, सॉरी ये सिक्सटी के वन था, है ना, एक मिस्टेक हो गई है, ये के वन सिक्सटी था तो सिक्सटी के वन, यहाँ से मैं 60 को कॉमन निकालूँगा तो बचेगा K one is equal to ninety upon sixty, ये इक्वेशन नंबर 3 हो जाएगी। अब हमारे पास इक्वेशन नंबर 2 और इक्वेशन नंबर 3 जो है वो दोनों सिमिलर टाइप की हैं, इन दोनों को मैं पास पास में लिख देता हूं। चलिए मैं इसको भी यहां पर लिख देता हूं, यहां पर यदि मैं लिखूं तो ये हो जाएगा forty K two plus K one is equal to fifty two by forty. ये हमारी थी इक्वेशन नंबर 2, दोनों को अपन ने साथ में लिख दिया। ये साइमल्टेनियस इक्वेशन है के वन और के टू में, इसमें भी दो वेरिएबल है के वन और के टू, इसमें भी दो वेरिएबल है के वन और के टू। यदि हम इन दोनों को साइमल्टेनियसली सॉल्व करें और मैं यहां पर यदि उस आंसर को लिखूं on, on solving equation 2 and 3, ये 2 और 3 को यदि मैं साथ साथ सॉल्व करता हूं और उसको सॉल्व करने के बाद यदि मैं निकालूंगा तो के वन की वैल्यू आ जाती है 0.9 और के टू की वैल्यू आ जाती है 0.01। इसको अपन बहुत आराम से सॉल्व कर सकते हैं। मैं इसमें से इसको माइनस करूंगा तो ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, यहाँ आ जाएगा ट्वेंटी के टू, फिर इसको सॉल्व करूंगा उसके बाद के टू की वैल्यू आ जाएगी 0.01, फिर इसमें मैं पुट करूंगा तो के वन की वैल्यू आ जाती है 0.09। अब के वन और के टू की वैल्यू यदि हमको मिल गई है और एक बार के वन और के टू की वैल्यू जब अपन फाइंड कर लेंगे तो हम इस फॉर्मूले से बड़े आराम से हिस्टेरेसिस लॉस और एडी करंट लॉस कैलकुलेट कर सकते हैं। पहला टर्म जो होता है वो भी अपन ने डिस्कस किया, वो हिस्टेरेसिस लॉस होता है और सेकंड टर्म जो होता है वो एडी करंट लॉस होता है। चलिए उसको कैलकुलेट करके देखते हैं अपन लोग। तो हिस्टेरेसिस लॉस क्या होगा, ये मैं यहीं पर कैलकुलेट कर देता हूं। हिस्टेरेसिस लॉस होगा के वन एफ और हमसे पूछा गया है calculate hysteresis and eddy current losses at 50 hertz, मतलब कि फ्रीक्वेंसी को लेना है 50 हर्ट्ज। तो के वन की वैल्यू कितनी है 0.9 और एफ की वैल्यू है 50। यदि मैं इसको कैलकुलेट करूं तो ये आ जाएगा 45 वॉट। उसके बाद अपन एडी करंट लॉस को कैलकुलेट करते हैं तो एडी करंट लॉस होता है K two F square. K two की वैल्यू कितनी है 0.01 और एफ की वैल्यू है 50 हर्ट्ज। तो ये आ जाएगा, यदि मैं इसको कैलकुलेट करूंगा तो ये आ जाएगा 25 वॉट। तो इस प्रकार से अपना हिस्टेरेसिस लॉस, लॉस आ जाएगा 45 वॉट और एडी करंट लॉस आ जाएगा 25 वॉट। और ये दोनों केसेस में क्या कंडीशन है, एट 50 हर्ट्ज। ये दोनों कब निकले हैं, फ्रीक्वेंसी जब 50 हर्ट्ज होगी। तो, तो ये हो गया हमारा complete solution of the question. Thank you.